हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यदि आप कक्षा दस में हैं और यूपी बोर्ड 2023 का एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके लिए ये ज़रूरी है कि गणित का क्या syllabus है उसकी जानकारी रखना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। चलिए फ्रेंड्स, आपको बताते हैं कि यूपी बोर्ड जो कक्षा दस है उसमें 2023 में कितना syllabus को निकाल दिया गया है और कितना syllabus आपका बचा है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं गणित का पेपर यहाँ पे देखेंगे कक्षा दस। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है कि आपका सत्तर अंक जो है लिखित है और तीस अंक का प्रोजेक्ट कार्य है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना प्रतिशत आपका निकला है। देखिए फ्रेंड्स आपके syllabus में है क्या, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे संख्या पद्धति है जिसमें से पाँच अंक का आएगा, बीज गणित है जिसमें से अट्ठारह अंक, निर्देशांक ज्यामिति है जिसमें से पाँच अंक, ज्यामिति में से बारह अंक, फिर इसके बाद त्रिकोणमिति में से दस नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा, मेंसुरेशन से दस नंबर का और सांख्यिकी से दस नंबर का, टोटल आपका सत्तर नंबर का पेपर आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब चलिए देखते हैं कि इसमें आपके syllabus में है क्या। देखिए फ्रेंड्स यहाँ से क्या है कि संख्या पद्धति से आपको ये पढ़ना है पोर्शन, यू वास्तविक संख्या पढ़ना है जिसमें यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका, अंक गणित का आधारभूत प्रमेय और कड़ी दो, कड़ी तीन, कड़ी पाँच अपरिमेय संख्या का सत्यापन पढ़ना है। परिमेय संख्याओं को शांत अशांत आवर्ती दशमलव के पदों में निरूपण पढ़ना, ठीक है, ये आपके syllabus में है। पहले फ्रेंड्स आप देख लीजिए कि आपके syllabus में है क्या, इसके बाद आपको बताएंगे कि आपके syllabus में से कौन सा पोर्शन निकाल दिया गया है। चलिए बीजगणित का देखते हैं। इसमें आपका है दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म है, जिसमें से आपको पढ़ना क्या है कि दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म और रैखिक युग्म ग्राफिक विधि से हल पढ़ना है। एक रैखिक समीकरण युग्म के हल को करने की बीजगणितीय विधि पढ़ना है। इसके अलावा देखिए आपको पढ़ना है प्रतिस्थापन विधि, विलोपन विधि, वज्र गुणन विधि। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए देखते हैं द्विघात समीकरण से क्या पढ़ना है। द्विघात समीकरण में आपका है कि A x square plus B x plus C equal to zero. द्विघात समीकरण केवल वास्तविक मूल का द्विघात सूत्रों द्वारा गुणखंडों द्वारा पूर्ण वर्ग बनाकर हल करना सीखना है आपको। ठीक है, इसके अलावा आपको पढ़ना है द्विघात समीकरण विविक्तीकरण और उनके मूलों का प्राकृतिक प्राकृतिक ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ से देखते हैं प्राकृतिक के बीच संबंध, द्विघात समीकरण के दैनिक जीवन में अनुप्रयोग तथा इन पर आधारित इबारती प्रश्न। फिर इसके अलावा निर्देशांक ज्यामिति। फ्रेंड्स पहले इस भाग को आप आराम से ध्यानपूर्वक देखिए क्या है syllabus में, लास्ट में आपको बताएंगे कौन कौन सा भाग निकला निकाल दिया गया syllabus से।
देखिए इसमें क्या है, द्विविमीय पढ़ना है, निर्देशांक ज्यामिति की अवधारणा, रैखिक समीकरणों के ग्राफ, दूरी सूत्र, विभाजन और त्रिभुज का क्षेत्रफल जो पूछता है वो पढ़ना है। फिर इसके बाद आप ज्यामिति में आ जाइए। ज्यामिति में से आप देख सकते हैं कौन कौन सा भाग पढ़ना है। ज्यामिति में से पढ़ना है फ्रेंड्स आपका त्रिभुज, ठीक है, यहाँ से त्रिभुज पढ़ना है, जैसे समरूप त्रिभुज के परिभाषा, उदाहरण प्रति उदाहरण पढ़ना है। त्रिभुज की एक भुजा के समानांतर खींची गई रेखा, त्रिभुज की शेष दो भुजाओं भुजाओं का समान अनुपात में विभाजन, ठीक है, त्रिभुज की दो भुजाओं के समान। देखिए फ्रेंड्स इसको आप पढ़ सकते हैं, हम इस तरह दिखा देते हैं कि कौन कौन सा भाग है, देख लीजिए ध्यान से देखिए, यहाँ तक ज झ तक है, यहाँ से आप देख सकते हैं। फिर इसके बाद देखिए रेखा गणित में क्या पढ़ना है, रचना। अब देखिए रचना में भी बहुत से प्रकार होते हैं, जिसमें से आपको तीन भाग पढ़ना है। कौन कौन सा, दिए हुए रेखाखंड को दिए हुए अनुपात में विभाजन करना, एक वृत्त के बाहर स्थित एक बिंदु से उस पर स्पर्श रेखा की रचना करना, एक दिए गए त्रिभुज के समरूप एक त्रिभुज की रचना करना, ठीक है, इतना भाग पढ़ना। अब देखिए त्रिकोणमिति में से क्या पढ़ना है आपको। त्रिकोणमिति में से आप देख सकते हैं कि त्रिकोणमिति में कई भाग हैं, कई आपका प्रश्नावली है, जिसमें से आपको त्रिकोणमिति का परिचय में से देखना है कि समकोण त्रिभुज के न्यून कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात, जैसे जीरो अंश और नब्बे अंश के त्रिकोणमितीय अनुपात, त्रिकोणमितीय अनुपातों के मान तीस अंश, पैंतालीस अंश, साठ अंश, नब्बे अंश, उनके बीच के जो संबंध होते हैं आपको याद रखना और उस पर सवाल लगाना है। फिर इसके अलावा आपको पढ़ना है त्रिकोणमिति के सर्वसमिका। अब देखिए त्रिकोणमिति के सर्वसमिका जो होता है, जैसे कास स्क्वायर, देखिए ये वाला पढ़े होंगे, cos square theta plus sine square theta वाला जो एक होता है, इसको नहीं पढ़ना, ये निकल गया syllabus. अब देखिए इसमें पढ़ना क्या है आपको, पढ़ना है कि पूरक कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात। इसका मतलब होता है कि जैसे आपको पढ़ाएंगे साइन नब्बे माइनस थीटा वाला, ये पढ़ना है, जैसे साइन नब्बे माइनस थीटा, कास नब्बे माइनस थीटा, इसी को पूरक बोलते हैं, ठीक है, तो इसको आपको पढ़ना है। फिर इसके अलावा आपको पढ़ना है ऊंचाई और दूरी। इसमें क्या है, उन्नयन को, अवनमन को, ये देखिए पढ़ सकते हैं। साधारण प्रश्न पढ़ना है जिसमें से तीस अंश, पैंतालीस, साठ अंश वाला ही सिर्फ आपको पढ़ना है। फिर इसके बाद आ जाते हैं मेंसुरेशन पे। देखिए मेंसुरेशन में क्या पढ़ना है आपको, मेंसुरेशन वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल होता है, जिसमें से साठ अंश, नब्बे अंश और एक सौ बीस अंश अंश वाला जो होता है उससे संबंधित त्रिज्यखंड, वृत्तखंड, क्षेत्रफल, वृत्त, ये सब प्रश्न पढ़ना, इसको आप syllabus को देख सकते हैं फ्रेंड्स। फिर इसके बाद आपके सामने आता है पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन से संबंधित, जैसे आपको क्या पढ़ना है इसमें घन, घनाभ, गोला, अर्धगोला, लंबवृत्त, बेलन, शंकु, छिन्नक, ये सब जो होते हैं ये पढ़ना है syllabus में। फिर इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है कि दो भिन्न तरह के ठोसों का संयोजन संबंधित जो प्रश्न होते हैं उसको आपको नहीं पढ़ना है। जैसे क्या कहता है कि जैसे दो ठोस गोला है उसको पिघला कर तीसरे गोला या ऐसे करके संबंधित प्रश्न बनते हैं, उनको आपको नहीं पढ़ना है। इसके अलावा आप सांख्यिकी में आ जाइए।
देखिए फ्रेंड्स, सांख्यिकी में क्या है कि सबसे अच्छा यही है, सबसे ज़्यादा नंबर का प्रश्न भी दस नंबर का पूछता है, देख सकते हैं। वर्गीकरण आंकड़ों का माध्य पढ़ना है, इसके अलावा माध्यिका पढ़ना है, इसके अलावा बहुलक पढ़ना है, इसके अलावा संचयी बारंबारता जो ग्राफ होता है उसको पढ़ना है, ठीक है। अब इतना तो था फ्रेंड्स आपके syllabus में, ये प्रोजेक्ट कार्य है, इसको पढ़ सकते हैं, ये तो स्कूल में आप करा दिया जाएगा, इसका टेंशन आप लोगों को नहीं है। अब इसके बाद देखते हैं फ्रेंड्स आपको क्या नहीं पढ़ना है, ठीक है। ये अपना देख सकते हैं कौन कैसे प्रश्न होगा ये syllabus. चलिए अब देखते हैं कि कितना भाग आपके syllabus में से निकाल दिया गया है, ठीक है। तीस प्रतिशत अंक कम किया गया है पाठ्यक्रम से। अब देखिए उसमें से कौन कौन सा भाग, देखिए syllabus में तो बीजगणित है, लेकिन बीजगणित में से जो बहुपद वाला भाग होता है फ्रेंड्स वो निकाल दिया गया। अब बहुपद में से भी कौन कौन सा निकाला गया है, बहुपद के शून्यांक, द्विघात बहुपदों के गुणांक और शून्यकों के मध्य संबंध, वास्तविक गुणांकों वाले बहुपदों के लिए विभाजन एल्गोरिथम का कथन तथा उस पर सामान्य प्रश्न, यानी बहुपद वाला जो प्रश्न है आपका ये निकाल दिया गया है। फिर इसके अलावा आपका समांतर श्रेणी वाला जो चैप्टर है कक्षा दस में, उसको भी पूरा का पूरा निकाल दिया गया है। इसके अलावा जो ज्यामिति है, ज्यामिति में से क्या है, वृत्त, वृत्त की स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु जो है यह निकाल दिया गया है। इसके ये भाग को पढ़ सकते हैं, किताब से मिला सकते हैं कि कौन सा भाग निकाल दिया गया है। इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स त्रिकोणमिति में से क्या निकाला गया है, त्रिकोणमिति में से निकाला गया है कि जो त्रिकोणमिति सर्वसमिकाएँ आती है, जैसे आपका sine square theta cos square theta वाला जो एक होता है, इससे से स्थापित करना, इस पे जो प्रश्न बनते हैं उसको आपके syllabus से निकाल दिया गया है। इसके अलावा आपका प्रायिकता वाला जो चैप्टर है उसको आप syllabus से निकाल दिया गया है। तो फ्रेंड्स आपको ये पूरा इतना syllabus में से तीस परसेंटेज भाग निकाल दिया गया। आप किताब में ज़रूर से इस syllabus को मिला लीजिएगा कि कौन-कौन सा भाग निकाला गया है, जिससे आपको तैयारी करने में आसानी होगा और अधिक से अधिक math में नंबर कम से कम सत्तर में सत्तर आप आराम से ला सकते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स syllabus को जानकारी रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फ्रेंड्स आपको अगले वीडियो में बताएंगे कि हिंदी का syllabus क्या है, अंग्रेजी का syllabus क्या है और जो आपके पाँच छः सब्जेक्ट बचते हैं उसका syllabus आपको बता दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स इसी तरह का syllabus से संबंधित वीडियो प्राप्त करने के लिए वीडियो।